कि मैंने बोला मैं जो भी करूँगा अगर इसके बाद तो मैं ऐसा करूँगा कि लोगों को मेरे पास आना पड़े यार, मुझे कोई रीज़न्स की वजह से हटना ना पड़े उधर से। मेरी इसी चीज़ है कि मैं सोशल मीडिया जब भी यूज़ करता हूँ उसमें यही ढूंढता हूँ कि मैं क्या बना पाऊँगा। मैं ये नहीं देखता कि किसने क्या किया, मेरे को मैं ये देखता हूँ कि मैं क्या करूँगा। मेरे फेक अकाउंट से कोई किसी ने किसी के साथ फ्रॉड कर लिया था, तो वो चीज़ मुझ मुझ पे आ गई थी।
ओके।
सूरत में ही था, तो मैंने साइबर सेल में इन्फॉर्म किया, तो मैंने अपना अकाउंट उधर रजिस्टर करवाया सारा, यूट्यूब का, स्नैप का और इंस्टाग्राम का। तो कुछ भी मेरे नाम से हुआ तो मेरे पे नहीं आएगा, अगर मेरे अकाउंट से हुआ है तो मेरे पे आएगा।
हेलो दोस्तों, मैं Dr. Yogendra Singh Rathore और आप लोगों के लिए लाया हूँ इनर वेलनेस ट्राइब का अगला एपिसोड। आज हमारे बीच में बहुत ही पावरफुल गेस्ट मौजूद हैं जो कि यूथ सेंसेशन हैं और मिलियंस ऑफ लोग उन्हें सोशल मीडिया पे हर रोज़ देखते हैं और बेहद प्यार देखते हैं। बहुत कम उम्र के अंदर इतनी सफलता इन्होंने पाई है। So please welcome rohit zinjurke। Thank you so much Rohit for coming on our show.
Thank you so much बुलाने के लिए।
तो कैसे शुरू हुआ रोहित? काफ़ी लोग तो आपकी जर्नी जानते हैं और हम बिल्कुल करीबी ही हैं कि आप सूरत में ही रहते हैं। तो कैसे ये जर्नी चालू हुई आपकी, हाउ इट स्टार्टेड, जो बिहाइंड द सीन है वो थोड़ा हमें बताएं।
पहले से मतलब यही कि नॉर्मल सा लड़का था मैं पहले, तो नया नया फ़ोन मिला घर से, तो फिर उसका यूज़ होना स्टार्ट हो गया। तो मैं जॉब पे होता था, टाइम मिलता था मुझे, तो तब म्यूज़िकली होता था टिकटॉक से पहले।
यस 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 म्यूजिकली आता था।
हाँ, तो मैं उस पर नॉर्मल वीडियोस बनाता था ऐसे ही शौक के लिए, क्योंकि मुझे बचपन से सबको पता है कि मुझे संजू बाबा बहुत पसंद है, तो मैं उनके साउंड पे वीडियो बनाता था। तो उस टाइम पे मैं बनाते गया, बट सिर्फ एक खुद के शौक़ के लिए कि हाँ मैं भी ऐसे कर सकता हूँ, थोड़ा बाबा को मैच कर सकता हूँ। फिर मैंने बीच में इसे बनाना छोड़ दिया। फिर मुझे तब मुझे ऐसा पता लगा था कि आईफोन में स्लो मो होता है, तो मेरे दोस्त के पास आईफोन था, तो एक दिन मुझे ऐसे जॉब पे मेरा मुझे छुट्टी थी, तो मैंने उसको बोला कि मुझे तेरा फ़ोन दे शूट करने के लिए। मतलब बचपन का ही दोस्त है, अभी भी दोस्त ही है। सो उसके फ़ोन में मैंने शूट किया, देन वो स्लो मो मैंने लिया अपने फ़ोन में एंड देन पोस्ट कर दिया एक सॉन्ग पे, सैड सॉन्ग पे, तो वो वायरल हो गया, क्योंकि उस टाइम स्लो मो बहुत बड़ी बात थी
तो म्यूजिकली पे वायरल हुआ?
म्यूज़िकली पे।
ओके।
फिर मैं करता गया, मुझे और थोड़ा ऐसे लगा कि यार वीडियो वायरल हो रहे, वाओ इतने सारे लाइक्स आ रहे, क्योंकि मैंने कभी देखे ही नहीं थे इतने लाइक्स अपनी प्रोफाइल पे।
<laughs>
फिर मुझे प्रमोशंस मिलने लगे, सॉन्ग प्रमोशंस।
क्या बात है।
फिर मैं वो करने लग गया। फिर पता चला कि यार इसमें भी हम अर्न कर सकते हैं। मेरी एक दोस्त थी करीबी, मैंने उससे पूछा कि ये मैं जॉब से ज़्यादा मतलब इसमें अर्न कर रहा हूँ तो मैं क्या करूँ? तो उसने मुझे बोला देख ये इंडस्ट्री अभी स्टार्ट हुई है और तू नया है और मुझे लगता है कि तू इस रेस में लंबा भागेगा।
क्या बात है।
तो फिर मैंने बोला, उसकी एक ज़बान पे मैंने बोला कि ठीक है। तो फिर मैंने एक जनवरी 2020 को जॉब छोड़ा, फर्स्ट जनवरी 2020।
हो हो।
फिर मैं मुंबई आया फर्स्ट टाइम ऐसे ही वीडियो बनाने के लिए। फिर मुझे बहुत लोग इधर मिले, मुझे स्टेशन पे ऐसे लोग पीछे भाग रहे, मुझे लगा मैंने क्या बिगाड़ा है भाई इनका।
<laughs>
फिर वो पास में आए, बोले यार आपको फ़ोटो खींचना है। तो फिर मुझे लगा यार दबदबा तो है अपना। <laughs> फिर तब से मतलब फिर मैं करते ही आया नॉन स्टॉप।
क्या बात है। इसमें फैमिली सपोर्ट कैसा रहा आपको? कई बार फैमिली पूरी तरीके से सपोर्ट नहीं करती है ऐसे काम के अंदर कि आप अनऑर्थोडॉक्स हैं, जनरली वो ये स्पेक रखते हैं कि जॉब करे तो बढ़िया है, तो फैमिली सपोर्ट था आपको उसमें?
फैमिली सपोर्ट था क्योंकि बचपन से मैंने कभी घर के कामों को इग्नोर नहीं किया। जो घर के काम थे वो पहले रखे, क्योंकि मैं पहले जॉब करता था, जॉब करते करते वीडियोस बनाता तो मम्मी कुछ बोलती नहीं थी, जॉब भी तो कर रहा है ना, कुछ शौक तो नहीं है ना, ऐसे सिर्फ वीडियो बनाता है ना, और कुछ थोड़ी लोग तो कितने शौक करते हैं, तो मेरा बेटा सिर्फ वीडियो बना रहा है ना, जॉब तो कर ही रहा है। फिर मम्मी को मैंने बताया कि मम्मी मैं इसमें भी कुछ कर सकता हूँ, बोलती तुझे जो ठीक लगता है वो कर। तो फिर उस टाइम पे मेरी ये चॉइस सही रही।
क्या बात है, क्या बात है जी, बहुत ही बढ़िया और इंस्पिरेशनल जर्नी। तो अभी इतनी कम उम्र में जब सफलता मिलती है तो उसे कैसे हैंडल करते हो? कई बार कई लोगों को थोड़ी सी सफलता मिलती है, सर पे चढ़ जाती है, लोग एरोगेंट हो जाते हैं, थोड़ा घमंड आ जाता है और इस वजह से सफलता गिरा भी देते हैं। तो आप अपने आप को कैसे ग्राउंडेड रखते हो, स्टेबल कैसे रखते हो?
सफलता मतलब मिलने का ये नहीं, क्योंकि मैं मैं पहले से बहुत सीखते आया हूँ, क्योंकि मुझे दिख दिख के आया है कि कौन कैसा है कौन कैसा है, क्योंकि मैं देखते आया हूँ, क्योंकि मैं पहले बहुत नॉर्मल था, तो मैंने उस टाइम पे देखा था कि लोग कैसे चेंज होते हैं। तो मुझे तब से मेरे माइंड में एक चीज़ है कि अपने कहीं भी जाए, कितने भी बड़ी हो जाए, बट अपने को जो जहाँ से हम आए हैं वही रखो, वही अपना स्वभाव रखो, और वैसा तुम खुद को रखोगे जितना तुम खुद को सही मतलब कहते हैं ना रियल रखोगे, तो तुम्हारे लिए अच्छा है इन फ्यूचर।
ओके, सो अपनी कभी अगर कोई मूड अच्छा ना हो और एक मोटिवेशन ना हो तो कैसे अपने आप को मोटिवेट करते हो क्या?
मैं खुद के पुराने वीडियोस देखता हूँ, हाँ, तो उससे अच्छा मिलता है कि मैं कितना खुश रहा करता था, और मैं उस टाइम पे खुश रहा करता था, इसलिए आज मैं ऐसा हूँ।
ओके,
तो मैं वापस वैसे खुश रहूँगा तो मैं वापस बढ़ूँगा आगे।
ब्यूटीफुल। सो डांस का भी हम बात कर रहे थे कि डांस का भी बड़ा शौक रहा है आपको। सो, अभी भी डांस के लिए कोई ट्रेनिंग चल रही है?
हाँ, मैं कोरियोग्राफर हूँ।
डांस को सीरियसली आप करते हैं?
सीरियसली एकदम डेडिकेट से, क्योंकि मेरा ये ये मेरी जर्नी मतलब ज़्यादा लोगों को नहीं पता है। मैं बचपन में डांसर ही था, मतलब बहुत पहले जब मैं सिक्स सेवन स्टैंडर्ड में था स्कूल के टाइम में। सो, तभी भी मेरे घर वाले ने मुझे सपोर्ट किया डांस में। मेरी मम्मी का सपना था कि तू डांस में जा, मुझे तुझे टीवी में देखना है। मम्मी आज भी बोलती कि तू आज इतना फेमस हो गया पर मुझे तुझे टीवी में ही देखना है।
<laughs>
तो उस टाइम पे ऐसा था कि मुझे बहुत, मैं स्टंट वंट बहुत करता था और मतलब अंदर से मैं कहीं भी जाता था, शादी वादियों में भी डांस कर लेते थे हम दोस्त दोस्त लोग। तो मुझे मेरे एरिया वालों के लोगों ने भी तब बहुत पुश किया था कि तू डांस में कुछ कर। तो मेरी मम्मी ने मुझे मुंबई तक भेजा तो था, बट यहाँ कुछ रीजंस की वजह से मैं नहीं सिलेक्ट हो पाया।
ओके, तो क्या कोई रियलिटी शोज में आए थे कैसे?
हाँ हाँ, इंडिया डांसिंग सुपरस्टार चलता था तब स्टार गोल्ड पे, स्टार प्लस पे I guess.
ओके, Yes yes,
तो उसके लिए मैं आया था। तो मैंने दूर से जज देखे थे तो मेरे को ऐसा लगा था कि वाह मैं कहाँ आ गया हूँ। बट कुछ रीजंस थे कि मेरी, मेरे, मेरे मतलब मेरे इसमें वो लोग ने दूसरे लोगों को सिलेक्ट किया, कुछ रीजंस थे क्योंकि मेरी कंडीशन अच्छी नहीं थी उस टाइम पे, इसीलिए। तो फिर मैं वापस सूरत गया, बहुत रोया उस टाइम पे। फिर मैंने डांस का बहुत ही छोड़ दिया कि मैंने बोला मैं जो भी करूँगा अगर इसके बाद तो मैं ऐसा करूँगा कि लोगों को मेरे पास आना पड़े यार, मुझे कोई रीजंस की वजह से हटना ना पड़े उधर से, जो रियल टैलेंट है वही दिखे।
क्या बात है। ये जो आपके कई वीडियोस मैंने रिसेंटली देखे कि जिसमें बड़ा कुछ एक्शन भी होता है और पूरा मसाला होता है, ज़बरदस्त एंटरटेनमेंट होता है, तो इनको कौन डायरेक्ट करता है? मतलब सब पूरा डायरेक्शन से लेकर के सीन क्रिएशंस, क्या बात है जी, ये तो बहुत ही क्रिएटिव चीज़ है।
वो सब में सब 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 सब।
मतलब कि एक क्रिएटिव एस्पेक्ट भी, एक क्रिएटिव बंदा भी आपके अंदर है जो अब एक्सप्रेस आप बाहर की तरफ कर रहे हैं। अब जैसे एक साइड सोशल मीडिया की है जहाँ पे आपको बहुत पॉपुलैरिटी मिलती है, कभी ऐसा हुआ है कि कुछ लोगों से क्रिटिसिज्म भी मिला हो, ऐसा हुआ तो क्रिटिसिज्म को कैसे हैंडल करते हो? अगर कोई हेट कमेंट्स करते हैं या क्रिटिसाइज़ करते हैं तो?
मैं पहली बात तो मैं अपने कमेंट कभी नहीं पढ़ता, कभी नहीं, भले वो अच्छे हो या बुरे हो, क्योंकि मैं देखता हूँ लोगों का रिस्पॉन्स क्या है।
<laughs> अच्छे बुरे कुछ भी नहीं। ओके
हाँ, मैं मैसेजेस देखता हूँ सबके डीएम में जाके, या मैं कमेंट कभी नहीं पढ़ता,
ओके, तो जो लोग पर्सनल मैसेज कर रहे हैं उनको आप जा
मैं देखते रहता हूँ उनके मैसेज कि उनका क्या है, तो सबका रिस्पॉन्स अच्छा आया रहता है।
अच्छा,
क्योंकि अगर आप कमेंट पढ़ोगे तो उसमें सारी मतलब वो होता है ना कि हंड्रेड लोग आपको पसंद करेंगे, बट जो वन परसेंट हंड्रेड में से जो नाइन्टी नाइन अच्छे रहेंगे और वन परसेंट जो रहते हैं ना, वो देख के आप कहीं ना कहीं डीमोटिवेट हो जाते हो।
यस, बहुत से लोग होते हैं।
हाँ तो मेरा भी वही सीन है कि मैं डीमोटिवेट बहुत जल्दी हो जाता हूँ। मुझे अगर सौ लोगों को मैं पसंद आ रहा हूँ और एक लोग को पसंद नहीं आ रहा तो मुझे ऐसा है कि वो एक को मैं पसंद क्यों नहीं आ रहा, ऐसा है। तो मैं पहले कमेंट पढ़ता था, बट मुझे पता चलने लग गया कि यार इससे मैं डीमोटिवेट होता हूँ, तो मैं कमेंट नहीं पढ़ता,
सिर्फ मैसेजेस पे।
सिर्फ मैसेजेस देखता हूँ और लाइक्स देखता हूँ वीडियो पे कितने ही हैं।
<laughs> क्या सही स्ट्रैटेजी है, दैट्स अ गुड स्ट्रैटेजी। तो ये आपने कहा कि सोशल मीडिया पे पॉजिटिविटी भी है और कुछ नेगेटिविटी भी रहती है, तो किस तरीके से स्क्रीन टाइम को कैसे मैनेज करते हो? ज़्यादा समय जाता है सोशल मीडिया पे या फिर सिर्फ कंटेंट क्रिएट करते हो, ज़्यादा समय नहीं बिताते हो? क्योंकि कई लोग आजकल सोशल मीडिया के एडिक्ट भी हो चुके हैं, जो दिन रात बैठ कर के बस रील्स देखते रहते हैं और कई इंपॉर्टेंट काम है जो छोड़ देते हैं। तो इस पे तुम्हारा क्या मानना है कि इस पे क्या सोच है?
मेरी इसी चीज़ है कि मैं सोशल मीडिया जब भी यूज़ करता हूँ उसमें यही ढूंढता हूँ कि मैं क्या बना पाऊँगा। मैं ये नहीं देखता कि किसने क्या किया, मेरे को मैं ये देखता हूँ कि मैं क्या करूँगा। तो मैं तो ज़्यादा मतलब यूज़ तभी करता हूँ जब मुझे कुछ ढूंढना होता है, कुछ कंटेंट अपना सोचना होता है। तो मैं कभी भी कोई चीज़ अगर मेरे माइंड में नहीं आ रही है तो मैं किसी की मतलब कुछ देख लिया तो उससे मैं एकदम अलग लेवल का सोचूंगा, देन उसके बाद अपना कंटेंट रेडी करूँगा कि मैं क्या कर पाऊँगा इसमें।
वो जो कहते हैं ना कि यस, वो कहते हैं कि दो प्रकार के यूज़र्स हैं, एक कंज्यूमर है और एक प्रोड्यूसर है। एक है जो कंटेंट प्रोड्यूस करने में अपना पूरा एफर्ट लगा रहे हैं और एक वो है जो सिर्फ दिन भर कंटेंट कंज्यूम कर रहे हैं। तो I think you are in production कि आप बस प्रोड्यूस कर रहे हैं और उसको कंस्ट्रक्टिवली यूज़ कर रहे हैं। और ये भी एक अच्छा पॉइंट कहा कि कई बार क्रिएटिविटी बिल्कुल स्क्रैच से करने के बजाय अगर हम अपने आसपास से इंस्पिरेशन ले लें तो क्रिएटिविटी बड़ी फास्ट हो जाती है, फिर उस पर अपना माइंड लगा के उसको इम्प्रोवाइज़ किया जा सकता है, उसको और ज़्यादा बेटर बनाया जा सकता है।
हाँ, जिससे कि लोग रिलेट कर सके। ऐसा मैं ज़्यादा करके वही चीज़ पे फोकस कर सक करता हूँ कि लोग रिलेट कर सके। तो फिर लोग को लोग अपने को क्या मानते कि वो कोई अपने को इंस्पिरेशन नहीं मानते ना कुछ, वो मानते कि ये अपना बंदा है, ऐसा ऐसा समझ के चलते हैं वो। और ना ही मैं ये चाहता हूँ कि कोई इंस्पिरेशन माने या कुछ, वो समझे कि ये अपना बंदा है।
Right, good thought. सो कभी ऐसा होता है कि किसी दूसरे इन्फ्लुएंसर्स को देख करके कुछ ऐसा कंपैरिजन वाली फीलिंग आती है कभी?
एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा कि मैं ना कभी किसी को ऐसे नहीं सोचता कि ये मेरा कंपटीशन है, ये मेरा कंपटीशन। मैं कभी भी खुद को ही कंपटीशन समझता हूँ कि मैं अभी जो हूँ मैं उससे बड़ा कब बनूंगा, इससे बेटर कब कर सकता हूँ।
राइट।
मैंने कभी ये नहीं किया कि मैं अभी इसने ये बनाया ना अभी देख मैं ये बनाऊँगा, ऐसा कभी नहीं। मतलब मैं कभी भी वो बोलते हैं ना कि मैं जोश जोश में कोई चीज़ ही नहीं करता, खास करके सोशल मीडिया पे। पहले जब स्टार्टिंग स्टार्टिंग था तब गर्म खून था, तो तब कुछ पता नहीं था कि क्या होता है, गिर सकते हैं नीचे।
<laughs>
तो तब पता चला कि नहीं यार, इसमें थोड़ा ऐसा है कि किसी पे ध्यान नहीं देना है, अपना रास्ता लेके ही चलना है, बस खुद का रास्ता बनाओ और खुद ही चलो।
तो मैंने देखा कि तुम्हारे तो अकाउंट भी बहुत सारे नाम पे इतने हैं कि बहुत सारे हैं, कोई हज़ारों की तादाद में है।
फेक अकाउंट बहुत है, हाँ, पैसे भी कमा रहे हो लोग।
तो <laughs> सो बट इनिशियली ये इम्पैक्ट करता था, मेंटली कुछ इम्पैक्ट आता था कि
नहीं नहीं, बीच में एक सीन हुआ था स्टार्टिंग में, मेरे फेक अकाउंट से कोई किसी ने किसी के साथ फ्रॉड कर लिया था, तो वो चीज़ मुझ मुझ पे आ गई थी, सूरत में ही था।
ओके।
तो मैंने साइबर सेल में इन्फॉर्म किया, तो मैंने अपना अकाउंट उधर रजिस्टर करवाया सारा, यूट्यूब का, स्नैप का और इंस्टाग्राम का। तो कुछ भी मेरे नाम से हुआ तो मेरे पे नहीं आएगा, अगर मेरे अकाउंट से हुआ है तो मेरे पे आएगा।
ओके, तो इसका एक प्रोविज़न पहले से आपने बना के रखा है,
मैंने सेट करके रखा है क्योंकि हो चुकी है मेरे साथ इंसिडेंट।
एक बार हो गया है। नाइस। सो आप बड़े कंसिस्टेंसी से काम कर रहे हैं पिछले इतने सालों से, तीन चार साल से बिल्कुल कंसिस्टेंट कंटेंट आप क्रिएट करते हैं। और मैंने कई बिगनर्स और नए लोगों को देखा है कि जो उनका थॉट रहता है वो ज़्यादा फॉलोअर गेन करने पे रहता है, लाइक्स पे रहता है कंटेंट के बजाय। तो ऐसे यंगस्टर्स को आप क्या मैसेज देना चाहोगे कि कंसिस्टेंसी कहाँ से आती है, from where you get the consistency, कि ये जो मोटिवेशन है हर रोज़ बनाने का, तो वो कहाँ से आता है? जबकि कुछ लोग तो थोड़े दिन वीडियो बनाते हैं, एक चल गया तो ठीक है, फिर बैठ जाते हैं। तो आप इसको कैसे डील करते हो?
मैं मेरा कहूँ तो मैंने वही किया जो मुझे अच्छा लगा। मैंने कभी दूसरों की चीज़ें देख के नहीं की, मैंने वो किया कि मुझे किस में खुशी मिल रही है। तो मैं इन लोगों को भी यही कहना चाहूँगा कि आप वही करो जो आपको पसंद आ रहा है। I know कि बहुत से लोग लगे पड़े इसके पीछे, इंडिया में मतलब करीबन दो या ढाई करोड़ इन्फ्लुएंसर्स है, ऐसा मैंने सुना है।
ओहो जी।
सो, सारे लोग लगे पड़े। तो मैंने ये चीज़ इसलिए की क्योंकि इसमें मुझे आइडिया थी और इसमें मुझे खुद पे कॉन्फिडेंस था कि मैं कर पाऊँगा, और इसमें लोगों ने भी मुझे बहुत साथ दिया। सो मैं आपको भी यही कहना चाहूँगा कि जो आपको ठीक लगे आप वही वही करो। ऐसा नहीं कि कोई ऐसा बना है तो मुझे भी ऐसा बनना है। I know लगता है, होता है कि यार हम भी ऐसे, क्या हम ऐसे बन सकते, बट अगर आपको खुद से, अगर अंदर का आदमी आपको आवाज़ दे रहा है कि नहीं तू कर सकता है, तभी आप ये चीज़ करो, नहीं तो फिर जो चीज़ आपको अच्छी लगती है वही करो।
तो कई बार जब काम की वजह से ट्रैवलिंग भी हो जाती होगी, तो ऐसे में कभी बर्नआउट महसूस होता है कि मतलब थकान होना या मेंटल स्ट्रेस कभी आता है?
ये सब तो बहुत आता है, बट अभी क्या ही करें, नहीं रोक सकता खुद को,
<laughs> तो
क्योंकि बचपन से आदत है ना, करना है, भले कितने भी थक जाए।
करना है तो कितने भी थक जाएं, कोई स्ट्रेस आता है कभी, मेंटल स्ट्रेस कभी लगता है ऐसा कि यार बहुत हो गया, इतना क्यों भाग रहा हूँ, या ऐसा कुछ होता है?
नहीं नहीं, भाग रहे तो मिल भी रहा है ना, तो उसके हिसाब से भागते रहते हैं।
हाँ राइट। तो कोई प्रैक्टिसेस हैं आपकी, कोई meditation या योगा या वर्कआउट?
नहीं नहीं, ये सब कुछ नहीं, ये सब मुझे स्टार्ट करना है meditation, क्योंकि मैं एग्रेसिव बहुत हूँ कभी कभी। सारे जब जब सारे काम का बर्डन एक साथ आता है तो मैं गुस्सा हो जाता हूँ कि यार मैं क्या क्या करूँ, ये सब चीज़ें, सब दोस्त दूर भागने लग जाते हैं।
बट थोड़ा मतलब सोचता हूँ कि नहीं, काम है, काम के हिसाब से लेके चलते सो तब खुद को कंट्रोल कर लेता हूँ मैं।
Good, that's a good point. So yes, I think many times if you want to control anger, meditation is the best practice, right? Just 10 to 15 minute, 10 से 15 मिनट भी अगर हम करते हैं एवरी मॉर्निंग, ये आपकी क्रिएटिविटी को बहुत ज़्यादा एनहेंस कर देती है। कई बार बाहर से बोरिंग लगती है थोड़ी सी, सुनने में थोड़ा बोरिंग लगता है, बट यस, तो ये चीज़ अगर आपकी प्रैक्टिस में आए तो ओवरऑल आपकी व्यक्तित्व को, आपके पर्सनालिटी को बहुत ज़्यादा इम्प्रूव कर देती है, मेंटल क्लैरिटी बहुत स्ट्रॉन्ग हो जाती है।
नहीं नहीं, बट मुझे जेन्युइन ही करना है।
और जैसे आप एक क्रिएटिव फील्ड से हैं तो क्रिएटिविटी बहुत स्पार्क होती है, मतलब कि, और से मैं भी एक लेखक हूँ तो मेडिटेशंस ने मुझे बहुत मदद किया कि मैं जो लिखते समय जो क्रिएटिविटी है वो बहुत स्ट्रॉन्ग हो, होने लगती है जब आप मेडिटेशंस या योगा या वर्कआउट जो भी करते हैं, वर्कआउट तो आप करते ही हैं। और दूसरी चीज़ ये भी होती है, कई बार आपने कहा कि डायरेक्शन भी आप कर रहे हैं, एक्ट भी कर रहे हैं, तो जब इतने सारे काम हैं तो उस टाइम पे एक मेंटल क्लैरिटी और बेटर हो सकती है। आप अपना जो बेस्ट है वो और ज़्यादा दुनिया के सामने लेकर के आ सकते हैं अगर meditation या ऐसी प्रैक्टिसेस हमारे में रहे तो। तो अपने कोई गोल्स आप बनाते हो तो कोई गोल सेटिंग या कुछ लिखते हो गोल्स, या सीधा सिर्फ मन में सोचा और एक्शन किया, कुछ विजुअलाइजेशन करते हो?
सोचता हूँ सोचता हूँ।
Do you visualise?
नहीं, वो मतलब वीडियोग्राफर जो होता है उसको बोल देता हूँ तुझे ऐसे सब, क्योंकि मुझे कैसा है, मैं इन चीज़ों पे बहुत शार्प हूँ कि अगर मैं एक्ट भी कर रहा हूँ ना, अगर वो मेरे पीछे से भी शूट ले रहा है ना, मुझे पता चल जाएगा कि उसने मुझे फ्रेम से बाहर निकाला है।
अच्छा,
हाँ, मैं उसको बोलूँगा वापस शूट ले। हाँ, और वो भी समझ जाएगा कि रोहित को समझ गया ऐसा मैं इतना मतलब मैं भले कुछ भी एक्ट कर रहा हूँ, मैं भले स्टंट कर रहा हूँ या कुछ भी कर रहा हूँ, मुझे पता चल ही जाता है कि उसने मुझे काटा है।
ओके,
सो वापस मेरे ऐसा नहीं, मेरे वीडियो इतने ईजीली नहीं बनते जितना मतलब लोग देख के एंजॉय करते हैं, और उनको भी पता है कि इसके पीछे बहुत सारा एफर्ट लगे रोहित को, बट इसमें जितनी मेहनत लगती है उसके लिए मेरी टीम, मेरा वीडियोग्राफर, जितने भी लोग उधर उस टाइम पे होते हैं वो सारे बहुत मेहनत करते हैं उस वीडियो में। सो मैं बहुत लक्की हूँ कि मेरे पास ऐसी टीम है कि मैं कुछ कर पाता हूँ उनकी वजह से, और वो लोग भी मुझे पुश करते हैं कि नहीं तू कर, हम खड़े हैं।
सही बात है।
सो ये, और ये आज के नहीं है, पहले से ही दोस्त है मेरे,
तो आई थिंक वो जो बात है कि हर एक सक्सेस के पीछे there is a team work.
नया कोई नहीं इनमें से।
कभी भी कोई इंडिविजुअल नहीं, भले ही एक नाम एक इंडिविजुअल को बन जाता है कि एक रिप्रेजेंटेशन बन जाती है, बट
आप कभी खुद को, मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा, मैंने बहुत जगह से सुनी one man show, one man show. आप कभी खुद को वन मैन शो नहीं कह सकते, आपके पीछे टीम वर्क है।
राइट, सही बात है। इवन
आप खुद अकेले शूट नहीं कर सकते, आप खुद अकेले सारे लोगों का एक्ट नहीं कर सकते, सब चाहिए तब आप कुछ बन सकते हो।
इवन आप टेनिस भी खेल रहे हो ना, तो भी भले ही टेनिस में आप दिखते हो कि आप अकेले हो, लेकिन उसके पीछे जो कोच की मेहनत है, घर वालों का सेक्रीफाइस है, टीम वर्क तो हर जगह पे है।
अभी हम जन्म से तो नहीं सीख के आए ना, तो यही मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा कि अगर तुम ये चीज़ टीम को लेके आगे चलोगे ना तभी तुम आगे जाओगे, नहीं तो तुम टीम को ही खुश नहीं रख पाओगे ना, तो तुम नहीं, तुम्हारा अच्छा नहीं फ्यूचर।
राइट। क्या बात है, क्या बात है। बहुत जन, बहुत ही इंटरेस्टिंग बात आपने कही और मैं इतने podcast करता हूँ आजकल और अपनी जर्नी में भी बहुत सारे लोगों से मिला। ये बिल्कुल एक कॉमन चीज़ है जो सबने कही है कि आप अकेले नहीं बनते हो, आपके आसपास बहुत सारे लोग होते हैं जिनका एक कंबाइन एफर्ट होता है और सबको एक साथ में लेके चलना, that is very important. So Rohit, तुम एक एंटरप्रेन्योर भी हो और एक क्लोथिंग ब्रांड भी है। सो एंटरप्रेन्योरशिप की जर्नी कैसे चालू हुई? कई बार लोग एमबीए करते हैं, बहुत एक बैकग्राउंड होता है, या तो फैमिली बैकग्राउंड होता है, कई बार एमबीए करते हैं। सो आई थिंक तुम्हारा ना तो फैमिली बैकग्राउंड है, फिर भी एक अच्छा ब्रांड तुम चला रहे हो, तो ये जर्नी कैसे शुरू हुई बिजनेस की?
क्लोथिंग ब्रांड मुझे जब, जब मैं चल रहा था, मतलब ट्रेंडिंग चल रहा था, ऐसा नहीं अभी भी ट्रेंडिंग में ही हूँ। सो जब स्टार्ट हुआ तो तब मैंने सोचा था कि मेरी एक पहचान होनी चाहिए यार, अगर मैं कल उठ के नहीं भी रहूँ तो मेरी एक पहचान होनी चाहिए ज़िंदा। तो तब मैंने सोचा था कि मैं ब्रांड करूँगा, और तब मैंने बहुत ट्राई किया, बट वो कहते ना कि एक टीम चाहिए। सो मुझे ये सोर्स स्टार्ट करना था ज़ीरो से लेके एंड तक, मतलब धागे से लेके पूरे टी शर्ट तक, पूरा यही मेरा खुद का चाहिए था। सो मैं तब से लगा पड़ा था इस चीज़ के पीछे।
क्या बात है। और वैसे भी सूरत और धागा ना बनाए कैसे चल सकता है?
हाँ, और मैंने जॉब भी उसमें ही की है।
अच्छा, टेक्सटाइल में कर रहे थे जो।
हाँ, टेक्सटाइल में ही। अब मुझे उसमें आइडियाज़ बहुत है, मुझे खुद को भी सिलाई करने आती है।
ओके जी। अच्छा,
हाँ, सो मैंने तब से सोचा था, तब से इसके पीछे लगा था। देन फिर मैंने टीम जमा की पूरी ज़ीरो नाइन की, और नाम भी इसको खुद का ही दिया ज़ीरो नाइन
जीरो नाइन नाम है क्लोथिंग ब्रांड का।
क्लोथिंग ब्रांड का, जो मैं मतलब पहन के आया हूँ आज।
अरे वाह, क्या बात है। <laughs>
तो इसको मैं बहुत आगे तक लेके जाना चाहता हूँ, क्योंकि ये मेरा ड्रीम है एक कि फ्यूचर में अगर कल उठ के मेरे बच्चे भी होते तो वो भी इसको चलाए ऐसा।
अरे यार क्या बात है,
तो ये सपना है कि ये चलते रहे, और ये जितना हो सके उतना इंडिया में ज़्यादा चलता रहे, इंडिया के लोग पहने।
बहुत बढ़िया। सो, तो बिजनेस की समझ कहाँ से आई? वो जो कहते हैं अपने गुजरात के अंदर तो हवा में है बिजनेस, तो वही है, वहीं से आया है।
हवा में बिजनेस, वो भी मतलब बिज़नेस तो मतलब मुझे करना ही था, मेरा नेक्स्ट गोल मतलब बिज़नेस तो मुझे करना ही है, बट ये ब्रांड के पीछे एक और ऐसी चीज़ है कि मतलब मैं पहले जो कपड़े पहनता था जो अदर ब्रांड्स के, तो मुझे कोई भी पूछता था कि यार ये आपके कपड़े बहुत अच्छे हैं, ये आपने कहाँ से लिए।
हाँ, कौन सा?
बट सीन क्या होता था, कि वो वो लोग मुझे पूछते थे कि जो जिनको मेरे जैसा बनना था,
हाँ।
तो मैं बता नहीं पाता था कि ये कपड़े मैं कहाँ से लाया और कितने के लाया। मेरे में हिम्मत नहीं होती थी ना, तो मैं बता नहीं पाता था कि इतने महंगे हैं और ये चीज़ है। तो मैंने तब ऐसा सोचा कि मैं जो कपड़े पहनूंगा ना वो लोगों को बहुत पसंद है, तो मैं अपना ब्रांड लाऊँ और मैं उस रेंज में बेच सकूँ कि लोग पहन सके और उनको ऐसा घमंड हो कि नहीं ये कपड़े रोहित पहनता है तो हम भी पहनते हैं।
अरे यार,
तो इसीलिए मैंने ये ब्रांड, मतलब ये भी एक गोल था मेरा। और बिज़नेस तो मुझे करना ही था, ऐसा नहीं कि ब्रांड और बिज़नेस करने मुझे, खास करके तो मेन गोल सूरत में बिज़नेस सेट करने हैं बहुत सारे।
तो समय कैसे निकालते हो? बिजनेस को अभी समय दे रहे हो या उसको पूरा कंप्लीटली ऑटोमेट किया है?
नहीं उसके लिए टीम है ना, मुझे सिर्फ जाना है, अपना शूट करना है और बस मैं फ्री पोस्ट करना है।
बस उसके बाद फ्री,
इसीलिए मैंने बोला था ना कि आपको कि टीम लगती है तभी हम सब ध्यान है कि अगर सभी सभी हम एक साथ करेंगे तो हम पीछे ही रह जाएंगे, वो करते करने में ही सब आगे चले जाएंगे तो हम एक ही जगह पर रह जाएंगे।
राइट।
तो इसके लिए एक टीम चाहिए, तुम अकेले कुछ नहीं कर सकते अगर तुमको कुछ बड़ा करना है तो।
तो आपको क्या लगता है एक अच्छे रिश्ते के अंदर क्या-क्या क्वालिटीज़ लगनी चाहिए अकॉर्डिंग टू यू?
देखो ऐसा तो नहीं है कि जैसा हमको चाहिए वैसा हमको मिलना चाहिए, ऐसे मिलता तो है नहीं, कुछ ना कुछ तो खूबी होती है। बट सीन ऐसा है कि मैं चाहूँगा अगर मेरा कोई पार्टनर हो तो वो जो मैं चीज़ें करता हूँ उसको एक्सेप्ट करे। पहली बात तो मतलब मैं मुझे ऐसे खुला घूमना बहुत पसंद है, बिंदास रहना बहुत पसंद है, मुझे स्ट्रीट खाना बहुत पसंद है, बिंदास रहना मतलब ऐसे वो कि अगर चार लोग सामने खड़े हैं तो वो अपने बारे में क्या सोचेंगे, ये सब मुझे नहीं पसंद। मुझे ऐसा कि मैं अपने हिसाब से रहूँ बस ठीक है मेरे लिए। तो ऐसी हो कि जो जज ना करे मुझे, और एक ये जो सपोर्टिव हो, बैक सपोर्ट बन के रहे मेरे दोस्तों की तरह।
आई थिंक यही दोस्तों का भी सबसे इम्पोर्टेंट रोल हमारी लाइफ में यही रहता है कि उनके सामने जो हम हैं वो खुले रह सकते हैं, कुछ भी छुपाने की ज़रूरत नहीं है, कुछ फेक करने की ज़रूरत नहीं है, आप आराम से, और कोई ये डर नहीं है कि ये मेरे बारे में कुछ सोचेगा, जज करेगा, वो नहीं रहता है। तो कई बार जो रोमांटिक रिलेशंस होते हैं उनमें भी वो दोस्त का होना बहुत ज़रूरी है अगर उसे हम लंबे समय तक ले जाना चाहते हैं। तो अभी तो you are just twenty three years old, right?
हाँ अभी तो बहुत लाइफ बाकी है यार।
अभी तो बहुत लंबा आगे जाना है।
हाँ मतलब कभी कभी ऐसे होता है कि यार मैं सिंगल क्यों हूँ, ऐसे ही लगता है अंदर से बहुत।
<laughs>
मतलब ऐसे लोगों को देखते हैं ना, सबसे ज़्यादा गुस्सा तब आता है कि जब मेरे सामने कोई कपल ऐसे बैठता है और मैं घूम रहा रहता हूँ दोस्तों के साथ, और मेरे दोस्त इतने ये है कि मेरे सामने कभी अपने गर्लफ्रेंड से बात नहीं करेंगे क्योंकि मैं उनका ब्रेकअप करवा देता हूँ।
अच्छा।
<laughs> तो मैं जब सूरत में नहीं रहूँगा तभी हो जाएंगे अपनी गर्लफ्रेंड से मिलने, मेरे सामने कभी कोई नहीं जाएगा।
अच्छा, मतलब कि हम तो डूबे हैं सनम, तुम्हें भी ले डूबेंगे, ऐसा?
हाँ ऐसा मैं उनको बोलता सालो जब तक मैं सिंगल हूँ तब तक तुम लोग भी सिंगल हो। पर कुछ नहीं यार, है उनका तो अभी करने दो।
मुझे जो चीज़ें चाहिए वो मुझे मिल नहीं रही, इसलिए मैं सिंगल हूँ। उनको जो मिल गया पार्टनर वो उसमें खुश है, बस और क्या चाहिए।
हाँ, अभी तो बहुत यंग हो, अभी तो इतना कुछ कर रहे हो, इतना बिजनेसेस बनाने।
अभी तो मेरा मेन फोकस तो मुझे जो मेरा एम्पायर से वो खड़े करने हैं, रिलेशनशिप तो बाद में भी होते रहेंगे।
तो जो यंगस्टर्स हैं उनको, जो लोग अब अपना यंग एज के अंदर बिजनेस करना चाहते हैं, स्टार्टअप करना चाहते हैं, अभी इंडिया में एक स्टार्टअप का कल्चर भी है, सो क्या आप दो तीन अगर इन इंसाइट्स दे सको, दो तीन टिप्स दे सको कि क्या सो थॉट प्रोसेस रहना चाहिए यंगस्टर्स के लिए अगर खुद का बिजनेस चालू करना है तो?
बिजनेस देखो, बिजनेस इतना भी इजी नहीं जितना हम सोचते हैं कि चालू कर दिया तो हो गया। बिजनेस मैं बचपन से देख के आ रहा हूँ लोगों के भी बिजनेस, और जब मैं करूँगा बिजनेस तो क्योंकि मुझे खुद को भी आइडिया नहीं था, मैं अभी भी इतना प्रो नहीं हूँ बिजनेस में, मैं बन रहा हूँ, क्योंकि मैं जो हूँ अभी उसके लिए भी मैंने बहुत ट्राई किया है, और अभी बिजनेस भी करूँगा इन फ्यूचर तो उसके लिए भी मैं बहुत ट्राई कर रहा हूँ। तो मैं इनको भी यही कहूँगा कि आप ट्राई करो, ऐसा नहीं बिजनेस ईजी नहीं कि पैसे डाल दिए तो चलते रहेगा, आपको उसमें नुकसान भी खाना पड़ेगा, तो उस चीज़ के लिए भी रेडी रहो। ऐसा नहीं कि अभी बिजनेस स्टार्ट कर दिया, अभी हमारा नेक्स्ट दो तीन महीने अभी सॉर्टेड है, ऐसा कुछ नहीं है। स-, मैं तो एक ही कहूँगा, जब आप कुछ चीज़ स्टार्ट करते हो तो उसके पहले नुकसान के लिए रेडी रहो, फ़ायदे के लिए नहीं।
क्या बात है।
हाँ, क्योंकि तुम अच्छी चीज़ें सोचोगे और बुरी हो जाएगी तो उस टाइम पे तुमको बहुत हर्ट होगा। अगर तुम पहले से ही नुकसान का सोचोगे तुम वो तुम्हारा बिजनेस सक्सेस हो गया, तुमको अलग खुशी होगी। तो बस यही मैं कहना चाहूँगा कि कुछ भी चीज़ें स्टार्ट करोगे तो सोच समझ के करो और चार लोगों की राय लेके करो, ऐसा नहीं खुद के मन से कर लिया। चार लोगों को पूछो कि इसमें हम क्या कर सकते हैं।
राइट, जो शायद ऑलरेडी उस काम में है, ऐसे एक्सपर्ट से जाकर के मिले।
हाँ, जो शायद एक्सपीरियंस है जिनको, बस उनको ही।
तो कभी कोई लर्निंग लेते हो कोई कोर्सेज के ज़रिए या कुछ सेल्फ डेवलपमेंट से रिलेटेड कोई किताब पढ़ के या कुछ भी करके कुछ करते हो कभी?
नहीं नहीं, ऐसा ऐसे कुछ नहीं। मैं दुनिया से सीखता हूँ, यही मेरा एक कोर्स है कि मैं लोगों को देख के सीखता हूँ कि ये आदमी कैसा है, आज उसका क्या नाम है और वो रियल में कैसा है।
ऑब्जर्वेशन करते हो?
तो उससे मुझे सीख मिलती है कि यार नहीं है कुछ भी हो तो ये बट रियल नहीं है, तो अपने को रियल रहना है।
Very good. So before we start the rapid fire round, ठीक है, मैं चाहूँगा कि एनी अपने जीवन से, अपनी लाइफ से, हालांकि बहुत यंग हो अभी तो, बट एनी टू थ्री टिप्स जो आप दे सकते हो जो लोग आगे बढ़ना चाहते हैं, सफल होना चाहते हैं, कुछ अचीव करना चाहते हैं लाइफ में। स्पेशली ऐसे बहुत से लोग हैं जो कई बार क्या एक्सक्यूज़ बनाते हैं कि फैमिली बैकग्राउंड अच्छा नहीं है मेरा, या मुझे बहुत अच्छी एजुकेशन नहीं मिली है, या मेरे पास ये सपोर्ट नहीं है, वो नहीं है, इस वजह से मैं आगे नहीं बढ़ पा रहा। बट आपने सभी चीज़ों को डिफाई किया है कि मतलब फैमिली बैकग्राउंड भी बड़ा हम्बल रहा, फिर भी अकेले दम पे इतना कुछ आपने क्रिएट किया, तो क्या कोई टिप्स देना चाहोगे यंगस्टर्स के लिए?
टिप्स इसमें ऐसा है कि जब मैं अपना टाइम बताता हूँ कि जब मेरा टाइम था ऐसा, जब मुझे करना था कुछ, तो मैं सोर्सेस ढूंढते गया कि मैं क्या कर सकता हूँ।
क्योंकि उस टाइम पे मेरे लिए ऐसा था कि मुझे करना तो करना ही है, कुछ चांस नहीं थे मेरे पास। तो मैं बस उठा, टिफ़िन पकड़ा, निकल गया जॉब ढूंढने के लिए। तो ऐसा नहीं कि तुमको कोई भी तुम चीज़ सोचोगे तो तुमको तुरंत मिल जाएगी, अगर तुमको उधर तक पहुंचना है उसके लिए तुमको दूसरे रास्ते ढूंढने पड़ेंगे।
राइट।
हाँ, तो मैंने वही दूसरे रास्ते ढूंढे।
जैसे कई बार एक एक नौकरी भी तुमने चूज़ की, हालांकि वो पैशन नहीं था, मगर क्योंकि घर को सपोर्ट करना था, तो कई बार ऐसी चीज़ें भी करनी पड़ सकती है जिन्हें हम प्यार नहीं करते, लेकिन वो वो करनी पड़ती है, मगर वो ज़रिया बन जाती है फिर वहाँ तक पहुँचने का।
हाँ, और वो करनी पड़ती है मजबूरी में। हाँ, वही चीज़ हमें पहुँचा थी, क्योंकि मैं, मेरा पहला जॉब मैं आपको कहूँगा ना, तो मैं था मेंटेनेंस स्टोर में। मेंटेनेंस स्टोर ऐसा है कि जो टेक्सटाइल की मशीन्स होती है उनके सारे पार्ट्स जहाँ मिलते हैं वो होता मेंटेनेंस स्टोर, कि जो मशीन मेंटेन रहती है उसके पार्ट्स, तो बेरिंग वेरिंग हो गया, उसका वायर्स हो गई, सारी चीज़ें मैं देता था जो कि मुझे समझ ही नहीं पड़ता था। फिर भी मैं उसको अपने, अपने आप को उसमें घुसाते गया कि नहीं मुझे सीखना है। मैं खुद को पुश, मैं चौबीस घंटे काम करता था, सिर्फ दो घंटे के लिए घर जाता था खाना खाने के लिए, टिफ़िन लेने के लिए, बाकी चौबीस, क्योंकि मेरी सैलरी थी सात हज़ार सिर्फ, तो मैं उसको डबल करने के चक्कर में चौबीस घंटे काम करता था।
ओवर टाइम कर रहे थे, एक्स्ट्रा टाइम कर रहे थे।
हाँ, और उम्र थी मेरी सत्रह साल।
तो पहली नौकरी सत्रह साल की उम्र में ही चालू कर दी थी?
हाँ, उससे पहले तो मैंने जब टेंथ की मेरे को छुट्टी थी तो कपड़े की दुकान में किया था, जब मैं था चौदह साल का।
तब कपड़े, क्या बात है। तो काफ़ी कम समय से एक आत्मनिर्भरता आपके अंदर रही है। तो I think जो यंगस्टर्स हैं उन्हें सबसे पहले तो अपने अंदर एक इच्छा बनाएं कि वो सेल्फ डिपेंडेंट रहें और खुद पे भरोसा रखें। पहले सीख लें, कई चीज़ें ट्राई करनी पड़ सकती है रास्ते में, कई बार फेलियर मिल सकती है, सेटबैक्स मिल सकती है, तैयार रहें जो आपने कहा नुकसान के लिए। कई बार नुकसान भी हो सकते हैं, फेलियर भी मिल सकती है, सेटबैक्स भी मिल सकते हैं, मगर उससे घबराएं ना, उल्टा उनसे सीख करके इवॉल्व करते रहो, प्रोग्रेस करते रहो और आगे बढ़ते रहो। बहुत बढ़िया रोहित, बहुत ही क्रिस्प और शॉर्ट आंसर आपने दिए, बड़ा अच्छा लगा। और now we will transition into rapid fire. So now we are going to go for the rapid fire with Rohit. काम के बाद रिलैक्सेशन का तरीका?
घर पे आके सो जाओ और क्या। नहीं, सबसे पहले एडिट को बैठा हूँ,
<laughs> एडिट को,
मैं आउटपुट का वेट करता हूँ काम के बाद,
अच्छा आउटपुट आ गया, उसके बाद में फिर
फिर उसके बाद पोस्ट करके सो जाता हूँ।
गुड। दस दोस्त या सौ करोड़?
दोस्त,
यादगार ट्रेवल डेस्टिनेशन कौन सी है?
घर वालों के साथ और दोस्तों के साथ कश्मीर हुआ था, कश्मीर गया था सबको लेके मेरे बर्थडे के टाइम, तो वो यादगार है।
क्या बात है। बॉलीवुड मसाला मूवी या फिर हॉलीवुड का कोई थ्रिलर?
बॉलीवुड मसाला।
लास्ट देखी गई ज़बरदस्त मूवी?
बहुत दिन हो गए मूवी नहीं देखी यार, बहुत दिन हो गए।
नहीं देखी?
सीरीज कोई वेब सीरीज?
मेरे को एक लास्ट मतलब लास्ट वेब सीरीज़ मैंने देखी होगी तो वो सास बहू एंड फ्लेमिंगो।
सास बहू एंड फ्लेमिंगो, क्या बात है। फैशन आइकन कौन है फेवरेट?
ऐसे देखने जाओ तो अपने इंडिया में मुझे रणवीर सिंह का बहुत अच्छा लगता है फैशन।
रणवीर सिंह अच्छा लगता है, क्या बात है। फैमिली टाइम या फ्रेंड्स के साथ पार्टी?
डिफिकल्ट है, घर वालों को लेके सब साथ में पार्टी।
हाँ तो फिर डिसेंट पार्टी करनी पड़ेगी यानी।
हाँ वही डिसेंट ही पार्टी होती है अपनी।
आपको सबसे ज़्यादा इंस्पायर कौन करता है?
मेरी पुरानी चीज़ें मैं क्या सोचता हूँ खुद को ही समझाता हूँ, या तो मेरे दोस्त लोग मुझे इंस्पायर करते हैं।
गुड। बचपन का कोई ऐसा सपना जो पहले नामुमकिन लगता था लेकिन अब हकीकत बन चुका है?
मम्मी को खुश कर दिया, बहुत बड़ा सपना पूरा हो गया।
क्या बात है। फेम या inner peace?
पीस।
अगर कंटेंट क्रिएटर ना होते तो क्या बनना पसंद करते?
बिजनेसमैन।
बिजनेसमैन। आई थिंक अब तो दोनों। कोई ऐसा बकेट लिस्ट में टॉप आइटम क्या है जो पूरा करना चाहते हो, कोई ट्रैवल का या और कोई?
सिस्टर की शादी।
सिस्टर की शादी करनी है। करियर में लिया गया सबसे बड़ा रिस्क क्या था?
जॉब छोड़ा।
ओल्ड स्कूल रोमांस या फिर modern dating apps?
Old
Old school romance. सबसे सरप्राइजिंग चीज़ जो आपकी किसी फैन ने की हो?
टैटू किया है मेरा, अहमदाबाद का ही लड़का है, पूरा हाथ भर के मेरा।
अच्छा।
मैंने ना बोला था, बोलता है तुमको नहीं मिलना है, मेरे को टैटू करना है, तुम बात करो या नहीं करो मेरे को फ़र्क नहीं पड़ता। बोलता है मेरे को टैटू करना है, ऐसा बोलता है, मुझे धमकी दे रहा है।
<laughs>
हाँ मैं बाहर था पुणे में, और मैं जहाँ टैटू करता हूँ सूरत में, वहाँ आया, बोलता है मुझे रोहित का टैटू करना है। तो उसने मुझे फ़ोन किया, बोलती है इसको समझाओ थोड़ा। तो मैंने बोला फ़ोन दो उसको। बोलता है हाय भाई कैसे हो? मैंने बोला हाय भाई। मैंने बोला भाई क्यों कर रहे हो? मैंने बोला मैं सिर्फ, तुम सिर्फ मुझे देखते हो, तुम उसका टैटू करो जो तुम्हारी लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट है, तुम्हारे घर वालों का टैटू करो या घर वालों का नाम लिखो, या तुम जो चीज़ तुम्हें पसंद है, जो तुमको लाइफ में गोल है वो तुम करो। बोलता है भाई वो सब कुछ मेरे लिए तुम,
क्या बात है यार, ये तो
ऐसा बोला। नहीं सुना उसने, टैटू करके गया।
करके गया। क्या बात है ये तो। आ, स्टार्टअप में इन्वेस्ट करना या नया वेंचर खुद शुरू करना?
नया वेंचर कुछ करना।
क्या बात है। सबसे फनी मोमेंट कोई फैन के साथ?
<laughs> एक जन एक दिन गाड़ी में घुस गया था, कांच खोला मैंने, वो गाड़ी में घुस गया।
ऊपर से?
बोलता है फोटो दो। <laughs> मेरे को इतनी हंसी आई थी, इतनी हंसी आई थी उस टाइम पे।
क्या बात है। सबसे प्राउड मोमेंट क्या रहा तुम्हारा?
सबसे प्राउड मोमेंट मतलब एक चीज़ चल रही है वो अभी फाइनल हो जाएगी तो प्राउड मोमेंट करूँगा तब खुद को, खुद का घर लिए सूरत में तो तब करूँगा,
तब पूरा प्राउड मोमेंट सबसे ज़्यादा।
तब होगा कि यार
क्या बात है। अगला मेरा सवाल ये था कि फैमिली के लिए अभी तक सबसे ज़्यादा प्राउड क्या किया है? तो आई थिंक यही सबसे बड़ा प्राउड।
तो यही होगा अभी सबसे बड़ा।
फैमिली के लिए होगा कि
कि दीदी की शादी इसलिए नहीं हुई क्योंकि उसको खुद के घर में रहना है, और मेरा भी यही है कि जब तक मैं खुद का घर ना लूँ तब तक दीदी की शादी नहीं करूँगा।
हाँ, क्या बात है। और लास्ट एंड करने से पहले कोई लास्ट मैसेज जो आप ऑडियंस को देना चाहेंगे?
यही कि मैं पहले से भी अभी बोलते गया कि जो करो वही करो कि जो तुमको अंदर से लगता है कि मैं ये चीज़ कर सकता हूँ। ऐसा नहीं कि तुम किसी को देख के कर रहे हो तो वो उसमें ऐसा नहीं होगा, बट वो पहचान तुम्हारी खुद की नहीं रहेगी। तो पहचान ऐसी बनाओ कि जो जो तुमको खुद के नाम से लोग पहचाने, किसी को देख के नहीं। तो यही कहना चाहूँ।
Lovely. So thank you so much Rohit for coming. बहुत ही क्रिस्प और बहुत ही अमेजिंग कॉन्वर्सेशन रहा and I am sure that जितना प्यार ऑडियंस आपको देती है, आई एम श्योर दैट इस podcast को भी उतना ही प्यार ऑडियंस देगी। और अंत में इस इनिशिएटिव के बारे में, जो ये podcast का हमने वेलनेस का इनिशिएटिव चालू किया यंगस्टर्स को इंस्पायर करने के लिए, आपका क्या सोचना है इसके बारे में और आप ऑडियंस को इसके बारे में क्या कहेंगे?
नहीं, यही आप देखते जाओ इनके कंटेंट्स, क्योंकि ये यही चीज़ आप तक पहुंचा रहे कि इससे आपको कुछ सीखने मिले और आप कहीं ना कहीं खुद को पुश कर सको। किसी की लाइफ की अगर कोई कहानी बता रहा है तो मैं भी अपनी लाइफ में यही करता हूँ, मैं podcast कभी-कभी देखता हूँ, सो मैं वही सीखता हूँ कि लाइफ में ऐसा नहीं कि बहुत से लोग थे, बहुत सी परेशानियाँ आई उनको, फिर भी वो वो सब फेस करके आज यहाँ है। तो ये वही सब दिखाना चाहते हैं और ये आपके लिए ये कहीं ना कहीं हेल्प करेगी। सो वही बोलता हूँ, जितना हो सके आप इनको देखते रहिए और इनके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना जितना हो सके उतना, और प्यार देते रहना इनको।
Thank you, thank you so much Rohit, thank you.